तो प्याज के जितने भी व्यापारी हैं इनको एक छूट मिल गई है कि भाई वो अपनी प्याज को 31 मार्च तक इन चार देशों में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। और दोस्तों अभी तक ये था कि इन चार देशों में भी छूट नहीं थी, कहीं पर भी ये प्याज एक्सपोर्ट नहीं हो रहा था, एक्सपोर्ट के ऊपर कंप्लीटली सरकार ने बैन लगाया हुआ था। अब इसके पीछे का रीज़न क्या था ज़रा वो भी जानेंगे, बट अभी जो न्यूज़ आई है, जो ये न्यूज़ आर्टिकल है हमारा, वो जान लेते हैं। तो आपने एक खबर थोड़ा सा मैं आपको डिटेल से पढ़ा देता हूँ, ये भी हमारे आर्टिकल के ही डेटा है। तो जो हमारे ट्रेडर्स हैं, जो हमारे व्यापारी हैं, उनको बोल दिया गया है भाई इकतीस मार्च तक आप इन चार देशों के अंदर में अपनी प्याज को एक्सपोर्ट कर सकते हो। तो कितनी लगभग यहाँ पे कह सकते हो कि 54,760 टन जो अनियन है ये आप एक्सपोर्ट कर पाओगे इन चार देशों में इकतीस मार्च तक। ये यहाँ पे गवर्नमेंट ने छूट दी है या फिर अलाउ किया है इन सभी कंट्रीज़ के लिए। ठीक है, अब आगे आते हैं। इतना इतना टन जो ये टोटल है ना, ये चौवन हज़ार सात सौ साठ टन टोटल है कि आप इतना जो अनियन है वो टोटल आप इन चार देशों में दोगे। अब इसका तोड़कर हम देखें तो Bangladesh में इतना, Mauritius में इतना, है ना, Bahrain में इतना, वो सब यहाँ पर इस तरीके से अपने हिसाब से मैनेज किया जाएगा। फिर इसी आर्टिकल में बोला जाता है कि जो ट्रेडर्स हैं, ये जो एक्सपोर्ट करने की ताकत इनको दी गई है चार देशों में, वो केवल इकतीस मार्च तक है। उसके बाद सिचुएशन फिर बदल जाएगी। और अभी तक पता है क्या था, कंप्लीट बैन था अनियन एक्सपोर्ट के ऊपर, हम प्याज एक्सपोर्ट ही नहीं कर रहे थे। और ये बैन कोई अभी नहीं लगाए, पिछले साल आठ दिसंबर 2023 में यह बैन लगा दिया गया था। अब यहीं पर एक और सवाल आएगा कि आखिरकार हमने प्याज के एक्सपोर्ट के ऊपर बैन क्यों लगाया, तो ये समझने के लिए ये वर्ड यूज़ किया गया है, बट इसको हम डिटेल्स एक्सप्लेन करेंगे कि आखिरकार गवर्नमेंट ने अनियन को एक्सपोर्ट करने से क्यों रोका। रीज़न था कि इसके प्राइस के ऊपर हमें कंट्रोल लगाना है। हो क्या रहा था, एक तरफ तो देखो प्याज का जो प्रोडक्शन है वो लास्ट ईयर थोड़ा सा कम हुआ, फिर उसके बाद हम लोग एक्सपोर्ट भी कर रहे थे दूसरी तरफ, तो एक्सपोर्ट होने से प्याज देश में और कम हो रहा था। अब प्याज देश में कम हो रहा है और डिमांड हमारी बहुत ज़्यादा है। भाई सिंपल सी बात है, डिमांड मार्केट में ज़्यादा है लेकिन उस चीज़ का प्रोडक्शन कम हो रहा है, तो उस चीज़ के जो दाम है, जो प्राइस है, वो ऑलरेडी बढ़ जाएंगे। तो अनियन के जो प्राइस है वो लास्ट ईयर इंक्रीज हो रहे थे, और उसी प्राइस को स्टेबल करने के लिए, उसी प्राइस को कंट्रोल करने के लिए दोस्तों यहाँ पर प्राइस के इस अनियन के एक्सपोर्ट के ऊपर में एक रोक लगा दी गई। समझ गए? तो अनियन एक्सपोर्ट पर रोक लगाने के पीछे का रीज़न क्या था कि भाई जो प्राइस के अंदर फ्लक्चुएशंस हो रहे थे, बदलाव हो रहे थे, हमारे डोमेस्टिक मार्केट में चीज़ें ऊपर नीचे हो रही थी, उसको स्थिर बनाना। तो डोमेस्टिक मार्केट में हम लोगों ने इस चीज़ को स्थिर बनाने के लिए बोला भाई हम एक्सपोर्ट ही नहीं करेंगे, जो भी प्रोडक्शन हुआ है वो सब देश में ही रहेगा और देश में यहाँ पर बिकेगा, जिससे क्या होगा, हम थोड़ा सा प्राइस मेंटेन कर पाएंगे। नहीं तो एक तरफ एक्सपोर्ट करते रहते, प्रोडक्शन कम होता रहता, तो देश में प्याज का शॉर्टेज हो जाता, जिसकी वजह से प्राइस आसमान छू रहे होते।
समझ गए? और इसी के लिए गवर्नमेंट ने एक्सपोर्ट को रोकने के लिए इसमें मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस लगा दिया कि भाई आप एक्सपोर्ट करोगे तो आपको इतना ज़्यादा रुपया में एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, तो कोई एक्सपोर्ट ही नहीं कर रहा था, समझ गए? और उसके बाद यहाँ पे अगर आप देखोगे अगस्त में लास्ट ईयर सरकार ने 40% जो ड्यूटी है एक्सपोर्ट के ऊपर वो लगा दी कि भाई आप एक्सपोर्ट करना चाहोगे तो कर सकते हो, हम पूरी तरह से वो नहीं रोक रहे हैं, लेकिन आपको एक्स्ट्रा ड्यूटी पे करनी पड़ेगी। अब एक्स्ट्रा ड्यूटी कौन देगा? कोई नहीं देगा भाई, उतना तो प्राइस ही नहीं मिलेगा। तो कहने का मतलब एक तरीके से उसको बैन ही मान सकते हो आप, ठीक है। ये सब क्यों किया गया? ताकि देश के कंज्यूमर, देश के जो नागरिक हैं उनको अफोर्डेबल वे में ये प्याज की प्राप्ति हो सके, समझ गए? तो ये हो गया यहाँ पर पहला रीजन। दूसरा, एड्रेसिंग स्कारसिटी, ये दूसरा रीजन है। भाई इंडिया में जैसे मैंने बोला कि प्रोडक्शन लोअर रहा वेदर कंडीशंस की वजह से, डिमांड ज़्यादा थी तो भाई कमी हो जाती, प्याज की कमी चल रही थी, और उसी कमी को रोकने के लिए, उसी कमी को थामने के लिए यहाँ पर जो एक्सपोर्ट था उसके ऊपर रोक लगा दी कि भाई हम एक्सपोर्ट नहीं करेंगे, एक्सपोर्ट से ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे देश के लोग हैं, पहले उनकी ज़रूरतें पूरी होनी चाहिए, ठीक है। तो इस कमी को एड्रेस करने के लिए भी ये भी एक रीज़न है कि इसके एक्सपोर्ट के ऊपर बैन लगाया गया। तीसरा, फूड सिक्योरिटी, क्योंकि भाई अब देखो जो अनियन है एक स्टेबल फूड है इंडिया में, हर कोई व्यक्ति यहाँ पर प्याज खाता है, मैक्सिमम लोग खाते ही हैं, है ना। तो अपने खाने के अंदर यहाँ पर प्याज का यूज़ होता है, तो लोग यहाँ पर जब खा रहे हैं तो फिर अगर प्याज की कमी हो जाएगी, जब मिलेगा ही नहीं प्याज देश के अंदर में, तो इससे जो फूड सिक्योरिटी है लोगों तक जो यहाँ पर पहुँचाने की हमारी एक कह सकते हो कि प्रॉमिस थी कि भाई हम हर एक व्यक्ति को फूड सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाएंगे, वो फूड सिक्योरिटी पूरा नहीं हो पाएगा। हमारे जो लोग हैं उनको जो इंपॉर्टेंट चीज़ें वही नहीं मिल पाएंगी, या खरीदना पड़ेगा तो आसमान को छूते हुए दाम में खरीदना पड़ेगा, तो वो चीज़ें कहीं ना कहीं देश के लिए सही नहीं है। तो उनको मेंटेन करने के लिए यहाँ पर अनियन एक्सपोर्ट के ऊपर में बैन लगा दिया गया। तो रीज़न क्या थे वो मैंने आपको बता दिया। अब दोस्तों अनियन के बारे में थोड़े फैक्ट्स जान लो, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब इंडिया में जो प्याज मिलती है ना, ये एक हॉर्टिकल्चरल कमोडिटी है, दुनिया भर में उगाई जाती है वैसे प्याज, लेकिन इंडिया में थोड़ी तीखी प्याज मिलती है और वही तीखी प्याज कई सारे देशों को पसंद आती है। और दूसरी तरफ दोस्तों प्याज की काफ़ी सारी मेडिसिनल वैल्यूज़ हैं, यानी हमारे शरीर के लिए काफ़ी सारे तौर पर अच्छी तरीके से वर्क करता है। अब जब बात आती है प्रोडक्शन की, तो भारत दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है अनियन का। सबसे पहला प्रोड्यूसर कौन है? तो सबसे पहला चाइना है, सेकंड इंडिया। फिर उसके बाद में इंडिया के कुछ स्टेट्स की बात की जा रही है, महाराष्ट्र, कर्नाटका, ओडिशा। इसको ओडिशा कर लेना, ये स्पेलिंग गलत है यहाँ पर। तो महाराष्ट्र, कर्नाटका, ओडिशा, उत्तर प्रदेश, गुजरात, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, ये कुछ स्टेट्स हैं जो कि सबसे बड़े प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं भारत के अंदर में, जहाँ पे प्याज का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है। और इन स्टेट्स में से भी अगर हम थोड़ा सा और कैटेगराइज करें तो महाराष्ट्र टॉप पर आता है, ठीक है। महाराष्ट्र के बाद में मध्य प्रदेश सेकंड नंबर पर। ये 2021-22 के डेटा के हिसाब से आपको बताया जा रहा है। क्लियर दोस्तों?